नमस्कार, मैं हूं नरेश वत्स, Arth Parkash TV में आपका स्वागत है। CharchitChehra कार्यक्रम की आज हमारी खास मेहमान हैं मंजू मल्होत्रा, जो कि एक लेखिका हैं, पर्यावरण और धर्म के विषय पर कविताओं के माध्यम से अपनी बात कहती हैं। आज हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। अ, आपका बहुत बहुत स्वागत है मैम।
नमस्कार।
सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा, आपने जो दो विषय चुने हैं, पर्यावरण जो कि आज बहुत ही उसकी आवश्यकता है, पूरे देश में ग्लोबल वार्मिंग की बात हो रही है, और गायें जिसको आपने विषय बनाया है, उसके देसी गायें की संवर्धन को लेकर भी बड़ी सरकार की कोशिश है कि कैसे हमारी जो देसी नस्ल है उसको बढ़ाया जाए। किस तरह से आप अपनी बात को रख रही हैं?
ये गाय जो हमारी है, ये श्रीमद् भागवत में जो हमारा ग्रंथ है, श्री कृष्ण को गैया बहुत प्यारी थी। तो श्री कृष्ण भगवान जी जो हैं हमेशा एक देसी गैया आप उनके पीछे पिक्चर फोटो में देखेंगे, और वहीं से श्रीमद् भागवत पुराण से ही मेरा जो लेखन था शुरू हुआ, और वहीं से गाय के प्रति जो मेरा मन और जुड़ा उससे, तो वो आ, मैंने कविता के माध्यम से बताया। और जो आपने देसी गाय की बात की, सदा हमें जो देसी गाय का अगर हम अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं तो उससे उनका जो बौद्धिक विकास है, मानसिक विकास बहुत अच्छा होता है, बच्चों में अच्छे संस्कार पड़ते हैं। और आ, जैसा कि आज आजकल हम देखते हैं कि बहुत असंतोष है, बहुत डिससेटिस्फैक्शन लोगों में है, और बच्चों में वो संस्कार नहीं हैं। हम लोगों को नहीं याद पड़ता कि कभी शायद हमने अपने माँ बाप ने जो कहा और हम मान लेते थे, लेकिन आज वही है कि अगर हम मिक्स ब्रीड जो हम वर्ण संकर गाय की बात करते हैं, अगर दूध पिलाते हैं तो उससे आ, मतलब आ, बच्चों का उतना वो बौद्धिक विकास नहीं होता। अगर इन अ वे हम कहेंगे तो वो हार्मफुल है। तो इसको मैंने कविता के माध्यम से यहाँ पर आ, बताया था और सुनाया था। मेरी बड़ी ही प्रिय कविता है, तो वो मैं यहाँ आपको थोड़ा बताना चाहूँगी। निवास तैंतीस कोटि देवों का जिसमें, फिर क्यों हम संहार करें, पात्र है निष्काम सेवा की, कामधेनु अवतार मिले। पहले जानो फिर तुम तोलो, पहले जानो फिर तुम तोलो, बंद दरवाजे खोलो ना, पढ़ो वेद और संस्कृति को जानो, राजनीति में बोलो ना। सच में क्या तुम आहार बनाना चाहते गौ माता को सोचो तो, जिम्मेदार हो राष्ट्रहित के, कुरीतियों को रोको तो। खाते हम जो मन हो वो होता। जैसे आजकल देखिए कोरोना वायरस भी चला हुआ है, तो शुरू से ही हम लोग प्रकृति से जुड़ते हैं, और प्रकृति से जब हम लोग आ, वो अच्छा भोजन करते हैं, नेचुरल जो थिंग्स है वो खाते हैं, तभी आजकल लोग गौ भक्षण भी करने लगे हैं। तो उसी से मैंने ये पंक्ति ली है कि खाते हम जो मन वो होता, फिर क्यों ऐसा करते हो, छोड़ छाड़ छप्पन भोगों को, मांस मदिरा की ओर क्यों बढ़ते हो। गौ माता ने दूध दिया तब जाति धर्म न सोचा था, गौ माता ने दूध दिया तब जाति धर्म न सोचा था, खेतों में जब खाद थी पड़ती फसल कमाल का होता था। भूमि भी पूजन के योग्य तभी मानी जाती है, प्रेम भाव से जब ये देखो गोबर से लीपी जाती है।
गौ ना होती तो पृथ्वी का कैसे दोहन कर पाते हम, गौ ना होती तो पृथ्वी का कैसे दोहन कर पाते हम, अपार धन संपदा छिपी गर्भ में कैसे वो पा जाते हम। नहीं मानना तो सब ना मानो, नहीं मानना तो सब ना मानो, प्राण मगर क्यों हरते हो, कष्ट जो सामने पाते हो तुम तब तो प्रभु का नाम क्यों जपते हो। आंधी आती सुनामी आती तूफान जब चलकर आता है, बहा ले जाता सब वैज्ञानिक तर्क वितर्क क्या कर जाता है। बचा न सका था कंस भी नगरी, बचा न सका था कंस भी नगरी, कृष्ण ने अधिकार वो पाया था। ये एक वंश था एक ही कुल था, एक वंश था एक ही कुल था, खान पान ने असर दिखाया था। तो ये मैं जो अभी कह रही थी गौ माता के माध्यम की गा, इसके गाय के आ, कि गाय को हम लोग जो बच्चों को आज अच्छा अगर सही दूध, गिर गाय जैसे आप बोलते हैं देसी गाय का दूध पिलाते हैं, तो वो खान पान का असर पड़ता ही है हम लोगों पर।
एक सवाल बड़ा महत्वपूर्ण आपने कहा कि अपार संपदा छिपी हुई है गर्भ में। गाय को इकोनॉमी से भी जोड़ा जाए कि जो गाय पालन कर रहे हैं उनकी आर्थिक तरक्की हो सकती है, एक ये बड़ा हो सकता है। दूसरा जो आपने कहा कि युवाओं के पास सब समय दिशा नहीं है, गाय का दूध खासकर जब आप वो बछड़े, जब हम उसको गाय का दूध होते हैं तब उस समय बछड़े को भी अगर आपने उसको तृप्त कर दिया तो वो संस्कार, इसको कैसे व्याख्या करेंगे?
ये हमारे धर्म ग्रंथों में बिल्कुल वर्णित है कि जो गाय के दूध पे पहला हक है उसके बछड़े का है। तो यदि हम अगर गाय के बछड़े को दूर कर देते हैं उससे, तो वो अतृप्ति, माँ अतृप्त, वो उसको लगेगा मेरे बच्चे को दूध नहीं मिला। यदि हम गाय के बछड़े को पूरा तृप्त कर दें तो आप अगर देखेंगे तो वो खुशी से झूमता है। और वही हमारा है कि उसके बाद जो गाय दूध देती है और वो हम अपने बच्चों को पिलाएं तो वो उससे उनके अंदर जो उनका बौद्धिक विकास होगा उसमें तो एक बात है ही। और ऊपर से इसकी धार्मिक मान्यता ये भी है कि यदि शंकर भगवान पे वो दूध चढ़ाया जाता है तो वो शंकर भगवान जो प्रसन्न होते हैं, और आपको पता है तारक ब्रह्म है शंकर भगवान, तो फिर उसका हमारी सृष्टि पे जो पॉजिटिव असर होगा उस दूध को जो ग्रहण करते हैं तो वो फिर हमारी सृष्टि को वापस हमें वही चीज़ मिलेगी, तृप्ति।
तो कहते भी हैं कि जैसा खाए अन्न वैसा हो जाए मन। लेकिन एक सवाल आपने जो प्रकृति से खिलवाड़, कोरोना वायरस का हम देख रहे हैं प्रकोप, इसको कैसे देखती हैं कि प्रकृति से कितना खिलवाड़ हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है और अब तो चिंताएं बहुत बड़ी की जा रही हैं, कैसे आपने इसको कविता के माध्यम से बताया?
जैसे मैं प्रकृति के लिए तो मैं ये कहूँगी कि हम लोग प्रकृति से बहुत बुरी तरह से खिलवाड़ कर रहे हैं, मांस भक्षण कर रहे हैं, जानवरों को खाना हमारे धर्म में कहीं नहीं लिखा था, हमें नेचुरल चीज़ें खानी चाहिए। आज ये जो हमारे पास ये कोरोना आया ये भी इसी चीज़ का नतीजा है कि जो हम लोगों ने अननेचुरल फूड हम लोगों ने खाया है, जिन्होंने भी खाया है, वहीं से वो चीज़ निकली है। तो इसको और प्रकृति के साथ जो कर रहे हैं तो उसमें तो मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि सभी देख पाते होंगे, अदरवाइज़ मैं तो देख ही पाती हूँ। तो मेरी कविता का ये शीर्षक है, मैं देख पाती हूँ। मैं देख पाती हूँ प्रलयंकर बादल, मैं देख पाती हूँ प्रलयंकर बादल, तूफान, सुनामी, भूकंप, बीमारी। मैं देख पाती हूँ प्रलयंकर बादल, तूफान, सुनामी, भूकंप, बीमारी, चारों तरफ धुआं, कीचड़, उनमें लिपटी लाशें, बेसहारा बूढ़े, अनाथ बच्चे, घबराए पशु, सब भूख प्यास से तड़पते हुए, सब भोजन ढूंढते हुए, जल ढूंढते हुए, कहीं कुछ भी नहीं, सिर्फ राख और धुआं, कहीं कुछ भी नहीं, विज्ञान ही खाने को, विज्ञान ही पीने को, कहीं कहीं कुछ भी नहीं, विज्ञान ही खाने को, विज्ञान ही पीने को, तबाही का मंजर, क्योंकि अति करते जाते हैं हम, बहुत अति। कुछ तो कुछ तो सोच कर चले, कुछ तो सीमित करें हम अपने दायरे, कुछ तो सोच कर चलें हम पहाड़ के बारे में भी, आकाश के बारे में भी, नदी के बारे में भी, सृष्टि के बारे में भी, हरियाली के बारे में भी। कुछ तो सोच कर चलें हम पहाड़ के बारे में भी, नदी के बारे में भी, सृष्टि के बारे में भी, हरियाली के बारे में भी। अंधाधुंध कटते जाते हैं पहाड़, अंधाधुंध कटते जाते हैं पहाड़, कमज़ोर होती जाती हैं वृक्षों की जड़ें, बहता चला जाता है उनमें सब कुछ, सब कुछ तबाही की ओर। हम भूल कर बैठते हैं तरक्की समझने की, सच भूल कर बैठते हैं तरक्की समझने की। मैं देख पाती हूँ तबाही का मंजर, मैं देख पाती हूँ प्रलयंकर बादल, तूफान, सुनामी, भूकंप, बीमारी, मैं देख पाती हूँ तबाही का वो मंजर। अब इसमें मैं कुछ सुझाव भी देना चाहूँगी, क्योंकि सिर्फ हम हर बार विषय की क्या है, समस्या है, उस पर बात करके छोड़ देते हैं, लेकिन इस पर मैं कविता के माध्यम से ही एक मिनट और लूँगी और सुझाव देना चाहूँगी।
मैं आपसे एक सवाल, आपने बहुत महत्वपूर्ण सवाल उठाया है कि पर, जो प्रलय आ रही है एक तरह से, जो भयंकर कोरोना वायरस आ रहा है, ये प्रकृति से छेड़छाड़ का ही एक नतीजा है।
भैया।
क्या प्रधानमंत्री ने भी कल कहा है कि कम से कम जनता कर्फ्यू लगाएँ, आप क्या कहेंगी कि किस तरह से सावधानी बरती जाए, क्योंकि इसमें अपने आप को तो बचाना जरूरी है लेकिन दूसरों को बचाना ज़्यादा महत्वपूर्ण है।
बिल्कुल, जैसे हम लोग इसमें यह है कि बिल्कुल कर्फ्यू लगाने से ये जैसे कि है कि 12 घंटे में वायरस अपने आप ख़त्म हो जाता है, ऐसे कहा जा रहा है। तो उसमें हम लोग यदि कर्फ्यू लगाते हैं 14 घंटे का, जैसे 7 बजे से रात के 9 बजे, तो उस कर्फ्यू को अगर हम घर में रहेंगे सभी तो वायरस खुद ब खुद वहाँ पर डेड हो जाएगा, तो उस चीज़ को वो फैलेगा नहीं। तो कर्फ्यू तो बहुत महत्वपूर्ण है ही, प्लस अगर ज़रूरत नहीं है तो बाहर ना जाएं और घर में ही रहें ज़्यादातर। जब आप घर में रहते हैं, अब जैसे आप मानिए कि एक के साथ एक, एक के पीछे एक अगर कुछ आप स्टिक्स लगा दीजिए, सिलाई है, दिया सिलाई, एक के साथ एक जलती जाएगी वो, अगर उसमें से बीच में से एक दिया सिलाई को आप बाहर निकाल देंगे तो आगे ब्रेक वो जलेगी नहीं। तो बस कोरोना वायरस का भी वही है कि अगर बीच में हमने लाइन ब्रेक कर दी तो वो फिर फैलेगा नहीं आगे, इसको हम लोग रोकेंगे। और प्रकृति, मैं तो कहती हूँ कि वो हरी भरी रहे, खुशहाल रहें हम लोग, इसी में हम लोगों का भलाई है।
प्रकृति को लेकर जो आपने कहा कि मैं उसको कविता के माध्यम बताना चाहते हैं, कैसे सुझाव जो प्रलय ना आए, क्योंकि अब एक तो बात समझ में आ गई कोरोना वायरस से कि प्रकृति के आगे बड़ी बड़ी शक्तियां नतमस्तक हो गई।
बिल्कुल, तो इसमें यह है कि सबसे पहले तो हमें प्रकृति की, ये मैं लाइन कविता के माध्यम से नहीं कह पाई हूँ तो इसलिए पहले कहने जा रही हूँ कि आप इसमें जो हम लोग हैं ज़्यादा से ज़्यादा नेचुरल फूड खाएं, जो मांस मदिरा इसकी तरफ हम लोग बढ़ जाते हैं उसको हम लोग छोड़ें और नेचुरल फूड, फल, सब्जियाँ इसकी तरफ जाएं जो हमारी माँ दादी बनाया करती थी, आजकल थोड़ा पीछे हो गए हैं, उसमें सभी लोग बच्चे भी नहीं खाते। तो सबसे ज़्यादा तो नेचुरल फूड की तरफ बढ़े, इम्यूनिटी भी बढ़ाएगा, वो डाइजेस्ट जल्दी होता है, तो इम्यूनिटी बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। और इसमें प्रकृति को जो बचाने के लिए है कि कुछ हम बोलते हैं वृक्ष लगाएं, तो उसमें ये है कि भयावह चित्र जो मंजू ने भविष्य के दिखलाए हैं, भयावह चित्र जो मंजू ने भविष्य के दिखलाए हैं, मन ने मेरे मुझको देखो उपाय भी चंद बतलाए हैं। मेरा दिल पीपल में बसता, मेरा दिल पीपल में बसता, एक एक पत्ता दिल सा दिखता, मेरा दिल पीपल में बसता, एक एक पत्ता दिल सा दिखता, वातावरण शुद्ध कर जाता है, दिन रात जो प्राण वायु बरसाता है। हरे भरे वृक्ष पीपल के अब देखो हमें ढेरों लगाने हैं, नीम आंवला और आम के औषधीय गुण भी पाने हैं। जैसे जैसे इन सब वृक्षों की संख्या जग में बढ़ती जाएगी, पर्यावरण में तभी हमारे शुद्धता और स्थिरता आएगी।
बहुत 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 खूब। तो ये थी मंजू मल्होत्रा, जिन्होंने बड़ी बेबाकी से इस बात को सामने रखा है कि अगर आज भी मानव जाति, खासकर हम भारतवासी, नहीं जागे प्रकृति का दोहन करने से, प्रकृति से खिलवाड़ करने के लिए, तो जैसा मंजू ने एक कविता के रूप में बिहावा जो एक दृश्य देखा है वो सबके सामने सच्चाई के रूप में आ जाएगा और कोरोना वायरस ने ये चीज़ें दिखा दी। तो समय है अपनी संस्कृति से जुड़ने का और प्रकृति के साथ लगाव करने का। तो आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए अनुमति और आप बने रहें Arth Parkash TV के साथ।
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।